नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम डॉक्टर सुयश त्रिपाठी है। आप सभी का मेरे चैनल Heart Fitness पर स्वागत है, जहां पर आपके स्वस्थ हृदय और सामान्य तौर पर सुखद जीवन की देखभाल के लिए अल्टीमेट गाइड मिलती है। आज के एपिसोड में हम coffee के रोचक विश्व में डुबकी लगाएंगे और हृदय स्वास्थ्य के लिए इसके छुपे हुए लाभों की चर्चा करेंगे। लेकिन वास्तव में जो बात रोचक है वह यह कि coffee हमारे मस्तिष्क के न्यूरल नेटवर्क पे कैसे प्रभाव डालती है, खास करके डिफ़ॉल्ट मोड नेटवर्क पे, यानी कि डीएमएन। functionalMRI की महानता से हम इस संबंध के पीछे छिपे रहस्यों को खोलेंगे। चलिए आगे बढ़ें। नमस्कार फिटनेस प्रेमियों, क्या आप जानते हैं coffee हमें सिर्फ सुबह उठाने का एक जरिया ही नहीं बल्कि उससे और भी बहुत ज़्यादा है। हाल ही के अनुसंधान से पता चलता है कि coffee के कारण बढ़ने वाली सतर्कता और चेतना को लेकर coffee में caffeine के अलावा और भी अधिक चीज़ें शामिल हैं। आज हम coffee के neurobiological इफेक्ट्स पर चर्चा करेंगे, विशेष रूप से डिफ़ॉल्ट मोड नेटवर्क पर। इसके अलावा हम न्यूरोट्रांसमीटर्स के योगदान को समझेंगे, यानी हमारे मस्तिष्क के रासायनिक संदेशवाहक। चलिए इस वैज्ञानिक यात्रा पर निकलें और देखें coffee कैसे न्यूरल नेटवर्क्स को प्रभावित करती हैं। हमारे मस्तिष्क और coffee के बीच के संबंध को समझने के लिए वैज्ञानिकों ने फंक्शनल मैग्नेटिक रेजोनेंस इमेजिंग यानी कि एफएमआरआई का शक्तिशाली उपकरण प्रयोग किया है। यह क्रांतिकारी इमेजिंग तकनीक दिमाग के रक्त प्रवाह के परिवर्तन को मापकर मस्तिष्क की गतिविधि का अध्ययन करने में सहायता करती है। चलिए हम एफएमआरआई की सहायता से देखते हैं कि coffee न्यूरल नेटवर्क्स पर कैसे प्रभाव डालती है। डिफ़ॉल्ट मोड नेटवर्क या डीएमएन हमारे मस्तिष्क के आपसी जुड़े हुए न्यूरॉन्स का एक समूह है जो कि विश्राम और आत्मविचारी स्थितियों में सक्रिय होते हैं। यानी कि जब हम आंतरिक विचारों में विलीन होते हैं या ख्वाब देखते हैं तो डीएमएन सक्रिय होता है। हैरत अंगेज बात यह है कि coffee का सेवन डीएमएन के कार्यकारिता के नेटवर्क पर प्रभाव डालता है, जिससे तैयारी में वृद्धि होती है और कार्य संबंधित गतिविधियों के लिए तत्परता बढ़ती है। हम coffee पीते समय caffeine और क्लोरोजेनिक एसिड का सेवन करते हैं, जिससे कि डीएमएन प्रभावित होता है और उसकी गतिविधि बदल जाती है। यह बढ़ी हुई गतिविधि हमारी रिस्पॉन्सिवनेस और अटेंटिवनेस को बढ़ाती है। coffee और डीएमएन के संबंध ने इस लोकप्रिय पेय के बीच और हमारे मस्तिष्क के जटिल न्यूरल नेटवर्क के बीच जुड़ाव दिखाया है। आइए अब न्यूरोट्रांसमीटर के रोचक विश्व में और उसकी भूमिका में हम गहराई से उतरते हैं। ये रासायनिक संदेशवाहक हमारे मस्तिष्क के न्यूरॉन्स के बीच में कनेक्शन में बहुत ही महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। coffee पीने पर caffeine एक उत्तेजक के रूप में डोपामीन, नॉरएपिनेफ्रिन और सेरोटोनिन का स्तर प्रभावित करता है।
डोपामीन, जिसे हम फील गुड यानी कि अच्छा महसूस करने वाला रासायनिक संदेशवाहक कहते हैं, हमारा मूड, खुशी और पुरस्कार की अनुभूति में योगदान देता है। caffeine के डोपामीन के साथ इंटरैक्शन से चेतना और मनोबल समय समय पर बढ़ जाते हैं। नॉरएपिनेफ्रिन, जो कि फ्लाइट या फाइट के लिए जिम्मेदार होता है, जिससे ध्यान केंद्रित होता है और ध्यान बढ़ता है, coffee के नॉरएपिनेफ्रिन स्तर पर प्रभाव से इसकी सावधानी और संज्ञानशीलता बढ़ सकती है। सेरोटोनिन, जिसे खुशी रासायनिक संदेशवाहक कहा जाता है, मूड और भावनाओं को नियंत्रित करने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। caffeine और सेरोटोनिन रिसेप्टर्स के इंटरेक्शन के माध्यम से कुछ coffee पीने वालों में खुशी की भावना में सुधार हो सकता है। जबकि coffee के सतर्कता और चेतना के प्रभाव रोचनीय हैं, हमें ध्यान देना चाहिए कि coffee और कुछ दवाएं जैसे कि एंटी डिप्रेसेंट्स के बीच संभावित इंटरेक्शन हो सकते हैं। एक विश्वसनीय स्रोत माइंड पाथ ने इन इंटरेक्शंस की महत्वपूर्णता पर जोर दिया है। caffeine का सेरोटोनिन के ऊपर विशेष इन्फ्लुएंस के कारण कुछ एंटी डिप्रेसेंट्स का caffeine के साथ इंटरेक्शन हो सकता है। caffeine को खासकर सेलेक्टिव सेरोटोनिन रिसेप्टर इनहिबिटर्स यानी कि एसएसआरआई के साथ मिलाकर लेने पर चिंता और घबराहट बढ़ सकती है। यदि आप नियमित रूप से coffee पीते हैं और एंटी डिप्रेसेंट दवाएं ले रहे हैं तो इस संबंध में सलाह लेने के लिए अपने चिकित्सक से परामर्श करना अत्यंत महत्वपूर्ण है। अब हम इस एपिसोड को समाप्त करते हैं। याद रखें, coffee हमारी Heart Fitness पर कुछ पोटेंशियल एडवांटेजेस देती है, लेकिन moderation is the key. DMN के माध्यम से coffee के ब्रेन पर प्रभाव का रोल थी neuralnetworks के रासायनिक संदेशवाहक के बीच गहरा संबंध इस रिश्ते में मूल्यवान अवसरों को प्रदान करता है। तो चलिए coffee के पोटेंशियल लाभ को ग्रहण करते हुए अपने व्यक्तिगत संवेदनशीलताओं और दवाओं के संबंध में सतर्क रहें। Heart Fitness के साथ जुड़ने के लिए धन्यवाद। हमारे हृदय के स्वास्थ्य और सामान्य तौर पर सुखद जीवन की देखभाल पर और जानने के लिए सब्सक्राइब और शेयर करना ना भूलें। ध्यान रखें, यह वीडियो केवल सूचनात्मक उद्देश्यों के लिए है और व्यक्तिगत चिकित्सकीय सलाह को नहीं बदल सकता। किसी भी स्वास्थ्य संबंधी समस्या के लिए अपने चिकित्सक से परामर्श करें। धन्यवाद और फिर मिलते हैं अगले एपिसोड में।